याद है तुम्हें वो तार के पेड़ जिनके सफेद कोए खाकर हम साथ में तृप्त हुआ करते थे? याद है तुम्हें वो बैलगाड़ी जो सड़क पर मिलती और अक्सर हमें घर पहुंचा दिया करती थी? स्कूल के चारों तरफ फैले खेत, लहलहाती फसलें, मकई के खेत की मेड़ें और वो गुरुजी जिन्होंने हमें अक्षर ज्ञान कराया। गुरुजी के पीछे पीछे चलकर हम स्कूल पहुंचते थे। मकई के खेत की मेड़ पर लाइन से रेल के डिब्बे की तरह चलकर हिलमिल कर हम धीरे धीरे मापते थे स्कूल का रास्ता। स्कूल के लिए हमें लगातार 1 किलोमीटर चलना पड़ता था और स्कूल तो तकरीबन 3 किलोमीटर दूर था। स्कूल का बस्ता अब की तरह भारी नहीं था, छोटा सा झोला था जो माँ ही कपड़ों को सिलकर बना देती थी। उसी में स्लेट, किताब वगैरह रखकर हम रोज स्कूल जाया करते थे। जब किताबें पढ़ने की आदत बनी तब Neruda, Walt Whitman, Nazim Hikmet, Takshi, Rabindranath Tagore, Rajkamal Chaudhary, Phanishwarnath Renu, Vidyapati, Agyeya, Kedarnath Agarwal, Nepali और बाबा नागार्जुन को पढ़ा। तब जाकर प्रेम की सघन और सुंदर छवियों से मेरा शब्द साक्षात्कार हुआ। जब भी प्रेम पढ़ता, मेरे भीतर तुमसे मिले निश्चल स्नेह की स्मृतियां तरोताजा हो जाती। मैं आज भी तुम्हारे निस्वार्थ प्रेम की छाया में खड़ा हूं।
सुनिए पूरी कहानी Storybox में Aajtak रेडियो या अपने फेवरेट ऑडियो स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म जैसे Spotify, Wynk Music, Google Podcast और एप्पल पॉडकास्ट पर।